अब मैं Jaiprakash सिंह आपके Desi Kheti Jugad चैनल में आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। किसान भाइयों, आज मैं लेके आया हूं जो हमारे किसान, देखिए आपने पिछला जो उनका ट्रैक्टर मैंने वीडियो बनाया था मोहम्मद असलम भाई साहब का, तो आज फिर से मैं उनके खेत पर आया हूं, क्योंकि मैं गया था तो लौटने के बाद मुझे लगा कि एक चीज़ मैं वहां पे भूल आया हूं जो किसानों के लिए बताना ज़रूरी है। आप लोग कि, किसान भाई फेंसिंग कर देते हैं, देखिए आपने जाली लगा दिया, जाली लगाने के बाद क्या होता है, नीचे से खुला रहता है और आप देखिए कितना पैसा तो ज़रूर खर्च किया। देखिए यहाँ पे आर सी सी किया है, ये पूरा देखिए आर सी सी के थ्रू ये जाली पूरा एकदम जो है नीचे लगा दिया गया है। अगर इसमें सुअर क्या गाय क्या चाहे कोई भी हो, अगर ये छः फीट से पहले है, पाँच फीट से पहले, तो इसको तोड़ नहीं सकता है। और आप देखिए कि पिलर भी लगाया है किनारे, जो सबसे किनारे पिलर लगा दिया है, और पिलर के बाद में ये पाइप के साथ में पूरा जो है यहाँ से लेकर के वहाँ तक पूरा जो है फेंसिंग कर दिया है। तो असलम भाई, मैं इस पे जानना चाहूँगा कि पैसा तो बहुत खर्च हुआ होगा, तो क्या आपका आया था पूरा ये चार बीघे घेरने में क्या खर्चा आया था?
ये तो नहीं जोड़ पाए हम लोग।
अच्छा, मतलब लगा दिए थे उस समय, क्योंकि आपको मैं देख रहा हूँ पाइप भी ये शायद आप
भंगार से ही लिए थे, कबाड़ से ही लिए।
कबाड़ से लिए थे, तो ये सस्ता पड़ गया था थोड़ा बहुत, लेकिन फिर भी अगर ओवरऑल देखा जाए तो थोड़ा महंगा पड़ता है। लेकिन अगर आप आर सी सी कर देते हैं तो किसान भाई आपका कम से कम दस से बीस साल का बीच का अंतर ले लेता है। और आप अगर नॉर्मल लगाते हैं तो कभी क्या होता है, जानवर नीचे से चला जाता है और वैसे भी जंप कर जाता है, तो मजबूती न होने की वजह से फिर आपका नुकसान हो जाता है और फिर इसको जोड़ना भी पड़ेगा। तो अगर आपको बनाना है तो असलम भाई का मैं नंबर डाल दूंगा, कैसे बनवाया था कैसे नहीं बनवाया था, आपका देखिए आगे स्क्रीन पे नंबर चल रहा है इनका, तो आप इनसे बात कर सकते हैं कि कैसे क्या किया था। और बहुत अच्छा इन्होंने मैनेजमेंट किया है, मैं समझता हूँ कि आप लोगों को देख करके अच्छा लगा होगा। और जाली भी देखिए कितना नंबर का तार लगाया है सर, ये दस नंबर का तार है, मजबूत है ये भी। लोग बारह नंबर का अक्सर लगा देते हैं तो थोड़ा कमज़ोर पड़ जाता है। और केले की खेती कर रहे हैं तो लगभग साल भर में अगर चार बीघा है तो मान के चलिए समथिंग अबाउट मिनिमम दस लाख रुपए जो है छोड़ जाता है। तो किसान भाई अगर दस लाख छोड़ता है तो दो लाख रुपए आपको खर्चा करना पड़ेगा। आप इसीलिए हम आप पीछे रहते हैं, क्योंकि हम आप जब दो लाख खर्चा करना होता है तो सोचते हैं कि आगे हमको मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो ऐसा नहीं है, मिलेगा। अगर हमारी आपकी किस्मत ख़राब हो तो वो अलग बात है, अदरवाइज़ जो है आपका एक बीघे में कम से कम ढाई लाख रुपए केला छोड़ जाता है। नमस्कार किसान भाइयों, अगर आपको अच्छा लगता है ये वीडियो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगली अच्छी वीडियो के साथ मिलता हूँ। जय जवान जय किसान।